हाय फ्रेंड तो ये मैंने बनाए हैं अलसी और ड्राई फ्रूट्स के लड्डू। बहुत ही बढ़िया होते हैं और ठंड में तो ये लड्डू बहुत ही हेल्थ के लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं और बहुत सी प्रॉब्लम्स को सर्दियों में ये काम आते हैं और ये बहुत ही बढ़िया टेस्टी होते हैं। तो आगे हम चलते हैं इसकी रेसिपी जानने के लिए। तो ये हमने लिए है एक कटोरी मुनक्का, एक कटोरी शक्कर और एक कटोरी ड्राई फ्रूट्स। और ये मैंने छुआरे लिए हैं। और आगे हमने ये अलसी की बीज है और ये हमने अलसी की बीज लिए हैं। और आगे हम चलते हैं अपने किचन की ओर। तो ये हमने सब इंग्रेडिएंट्स को इकट्ठा कर लिए हैं और हमने गैस पे पैन चढ़ा दिए हैं गैस ऑन करके। तो ये हम थोड़ी देर के लिए गर्म होने देंगे और गर्म हो जाने के बाद इसे हम बीच में थोड़ा सा चेक करेंगे कि कितना गर्म हुआ है। और ये गर्म होने के बाद हम इसमें मुनक्के डालेंगे भूनने के लिए। और क्या है कि मुनक्के को भूनने से इसमें क्रिस्पीपन आ जाता है और इसका मॉइस्चराइज़र हट जाता है। तो इसको हम हल्का हल्का भूनेंगे और फिर ये भूनने के बाद इसे हम वापस कटोरी में निकाल लेंगे। फिर आगे हमने ये तिल लिए हैं, एक कटोरी तिल तो इसको हम भूनेंगे और इसको हम धीरे धीरे हल्का हल्के से हम भूनेंगे, मिक्स करते हुए जाएँगे और ये चटकना स्टार्ट ना कर दे तब तक इसको हम भूनेंगे। और इसमें क्या है कि क्रिस्पीपन आ जाता है भूनने के बाद और अच्छे से तिल का भी टेस्ट भी आ जाता है, इसका कच्चापन चला जाता है तो हम तिल को हम अच्छे तरीके से भून लेंगे। और ये काफ़ी चटकने लगी है तो ये चटक चुकी है तो ये काफ़ी भून चुकी है, इसे हम एक कटोरी में निकाल लेंगे। ये हमने एक कटोरी में निकाल लिए हैं। और आगे हमने दो चम्मच घी ऐड किए हैं, देसी घी। और इसमें हम ड्राई फ्रूट्स को भूनना स्टार्ट कर देंगे। ये हमने एक कटोरी ड्राई फ्रूट्स लिए हैं और इसको हम हल्का हल्का भूनेंगे जब तक कि इसमें गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। और ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो इसको हम आगे हल्का हल्का इसको और भूनेंगे, इसका सारा कच्चापन निकल जाए। और इसे हम धीरे धीरे हल्का हल्का इसको घी में भूनते हुए जाएँगे और ये भून रहा है तो इसको हम बीच बीच में हल्का हल्का से इसको घुमाते हुए चम्मच से भूनते रहेंगे कि सब तरीके से यहाँ भून जाएगा और अच्छे तरीके से गोल्डन जाएगा। तो इसे हम बाजू कर लेते हैं। तो ये हमने एक पैन लिए हैं और इसमें हमने अलसी के बीज डाले हैं भूनने के लिए। और इसे हमने भूनना स्टार्ट कर दिए हैं क्योंकि इसको हम हल्का हल्का भी मीडियम फ्लेम में इसको भूनेंगे और इसको हम धीरे धीरे इसको भूनना स्टार्ट कर देंगे। और इसको हमको ज़्यादा नहीं भूनना है, एकदम क्रिस्पीपन आ जाए तब तक की। और ये धीरे धीरे अभी बीच में चटकने लग जाएगा। तो इसको हम बीच बीच में थोड़ा थोड़ा टाइम बाद तो इसको हम थोड़ा थोड़ा इसको मिक्स करते रहेंगे। और फिर ये चटकना स्टार्ट हो जाएगा तो कंटिन्यू हम चम्मच से इसको मिक्स करना स्टार्ट कर देंगे कि ये सभी तरीके से मिल जाए। और ये भून चुका है, ये जैसे कि आप देख सकते हैं ये क्रिस्पी हो चुका है। तो इसे हम अलग कर लेंगे। और ये हमने नारियल के टुकड़े लिए थे तो ग्राइंडर में डाल चुके थे और इसे हमने ग्राइंड कर लिए हैं। इसको हम दरदरा ग्राइंड करेंगे, ज़्यादा इसको हम बारीक ग्राइंड नहीं करना। और ये ग्राइंड किया हुआ एक बर्तन हम डाल लेंगे। और ये है अलसी की सीड भुने हुए और ये है तिल। इन दोनों को हम साथ में ग्राइंड कर लेंगे और ये ग्राइंड हो चुका है और इसी को हम सारे मिक्सर को एक बर्तन हम डाल लेंगे। और ये है मुनक्के भुने हुए क्रिस्पी और ये ड्राई फ्रूट्स है, इसको हमने थोड़ा दरदरा ग्राइंड कर लिए हैं और इसको भी हमने मिक्स कर दिए हैं और ये किशमिश हमने इसमें डाल दी है। और ये आगे हम जो ड्राई फ्रूट्स भूंजे हुए थे तो जिनमें एडजस्ट बचा हुआ घी था तो उस बर्तन में हम गरम करके आगे हम एक कटोरी शक्कर डालेंगे और इसको हम धीरे धीरे मिलाते हुए जाएँगे पूरी शक्कर को इसमें घी में। तो ये धीरे धीरे पिघलती हुई मेल्ट होती हुई जाएगी शक्कर तो इसका बढ़िया टेक्सचर आता है, स्वाद। तो इसको हम धीरे धीरे बीच बीच में मिलाते हुए जाएँगे। इसी तरह हम सारे इसमें मिक्स कर लेंगे और काफ़ी धीरे धीरे बीच बीच हम मिक्स करते हुए जाएँगे और इसमें हमने थोड़ा सा पानी ऐड किया है और इसको हम एक तार की चाशनी बनाना है। तो इसको हम घी और ऑयल और इसका पूरा मिक्सचर का एक अलग ही बेसिक तैयार हो जाता है और बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। तो इसको हम मिक्स कर रहे हैं और इसको हम एक उबाल आ चुका है और उसको अच्छे तरीके से बीच बीच में मिलाते हो जाएँगे। और ये काफ़ी हद तक इसमें चाशनी रेडी हो चुकी है और काफ़ी उबाल आ चुका है और ये बढ़िया तरीके से चाशनी रेडी हो चुकी है। तो आगे हम जितना भी मिक्सचर तैयार किए हुए थे ड्राई फ्रूट्स और उसका तो हम इसमें अब डालना स्टार्ट कर दिए हैं। ये सारे मिक्सचर को हम इसमें डाल देंगे और इसमें हम धीरे धीरे ये सारे मिक्सचर को हम इसमें डाल रहे हैं क्योंकि हमें इसे पकाना नहीं है। ये जितना भी कैरमल चाशनी है उसको हम अच्छे तरीके से मिलाएँगे और ये हमने गैस के मीडियम को लो कर दिए हैं और इसे हम धीरे धीरे इसमें मिलाते हुए जाएँगे धीरे धीरे करके और काफ़ी इसका जितना भी है सारा पूरा बेसिक इसमें मिल जाना चाहिए चाशनी। तो हम बीच बीच में थोड़ा थोड़ा इसको हल्का हल्का इसको मिलाते हुए रहेंगे और ये काफ़ी मिल चुका है तो आगे हम इसमें डालेंगे, घी ऐड करेंगे। इसमें हमने घी ऐड किए हैं एक चम्मच।
जैसे कि आप देख सकते हैं, इसमें हमने घी ऐड एक चम्मच कर लिए हैं। और इससे क्या है कि घी ऐड करने से ये सारे लड्डू बहुत अच्छे बनते हैं। तो ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी है और खाने के लिए बहुत ही बढ़िया और ये सभी के लिए बहुत ही एडजस्ट रेसिपी है और ये हेल्थ के लिए बहुत बढ़िया है और खाने में बहुत बढ़िया बनती है। तो ये हमने लड्डू तैयार किए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत बढ़िया तरीके से लड्डू तैयार हुए हैं और ऐसे ही हमने सारे लड्डू तैयार कर लिए हैं। आप।